नमस्ते, मैं डॉक्टर दीपा। आज का हमारा टॉपिक है saraswatharishtam. देखिए, आयुर्वेदिक के गॉड है धन्वंतरी भगवान। धन्वंतरी भगवान ने अपने शिष्य गणों के लिए ये मेडिसिन एडवाइस करके दिए थे। सो, आपको इससे ही कितना बेनिफिशियल होगा ये मेडिसिन आप सोच सकते हैं, इसका इम्पोर्टेंस भी आप जान सकते हैं। अभी शिष्य गणों के लिए memory बूस्टिंग के लिए एंड कंसंट्रेशन के लिए ये मेडिसिन बताया गया है। एंड इसके एक और बेनिफिट ये है कि इसमें एक्चुअली गोल्ड कंटेंट इंक्लूडेड है। अभी और इसका क्या-क्या बेनिफिट्स है वो हम जानेंगे। अभी मेनली देखिए, बच्चों के लिए कुछ भी पढ़ाई करने के लिए, memory कंसंट्रेशन बूस्ट करने के लिए बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है। ऐसे ही किसी किसी को स्टैमरिंग प्रॉब्लम्स, तोतलापन रहता है, उसके लिए भी काफ़ी इफेक्टिव है। बाकी डिलेड, डिलेड स्पीच है या डिलेड माइलस्टोन्स है, उसके लिए भी अच्छा है। बहुत बच्चे देखिए बात करने में बहुत ही डिले हो जाते हैं, उनके लिए भी ये काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। देखिए बड़ों के लिए भी अभी memory का बहुत ही प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, क्योंकि हम किचन में कुछ भी चीज़ इधर उधर रखे होंगे, पूरा किचन ढूंढेंगे, कहाँ रखे याद नहीं रहेगा। ये सब अभी थोड़े दिनों में बहुत ही ज़्यादा हो रहे हैं। सो, ऐसे आपको मूड डिसऑर्डर्स रहेगा, बहुत बार ऐसे ही बहुत ही गुस्सा आ रहा है कुछ कुछ चीज़ के लिए, किस वजह से गुस्सा आ रहा है पता नहीं चल रहा है, बीपी नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ भी और इश्यूज नहीं है, ऐसे ही मूड डिसऑर्डर्स हो रहे हैं, पूरा घर वाले परेशान है या पूरा स्ट्रेस में बहुत ही एंग्जाइटी, अंदर से बहुत ही डर है या एंग्जाइटी है, स्ट्रेस ज़्यादा होके आपको रात में नींद नहीं आ रहा है, डिप्रेशन हो रहा है या फटीग। फटीग मतलब देखिए सारे टेस्ट सब किए होंगे मगर कुछ रीज़न उसके लिए नहीं, आ, कुछ भी फाइंड आउट करने के लिए नहीं हो रहा होगा। हमेशा है ना फटीग, फटीग मतलब आपको बहुत ही वीकनेस लग रहा है बॉडी में, क्यों लग रहा है बाकी कुछ आपको फाइंड आउट करने के लिए नहीं हो रहा है, मगर ऐसे ही वीकनेस बॉडी में हमेशा रहता है, उसके लिए भी ये काफ़ी बढ़िया मेडिसिन है। ऐसे ही देखिए स्पीच देते हैं हमेशा या सिंगर्स रहेंगे, गाना गाते हैं, उन लोग के लिए एक्चुअली स्वर शुद्धि के लिए, वॉइस क्लैरिटी के लिए भी बहुत ही ये अच्छा मेडिसिन है। बाकी हमेशा घबराहट रहता है या नर्वसनेस बोलते हैं ना, किसी नए लोग हैं उन लोगों से बात करना या बात करने के लिए जाएंगे तुरंत हाथ पैर कांप रहा है या अंदर से धड़कन बहुत बढ़ रहा है, कुछ भी नया चीज़ हम कर नहीं पा रहे। अभी बच्चों के लिए भी ट्वेंटी ट्वेंटी वन ईयर्स के बच्चे होंगे, बैंक में वगैरह जाके आने के लिए बो, बोलेंगे मगर बिल्कुल जाना ही नहीं है, नया चीज़ कुछ करना ही नहीं है, हमें बहुत ही शाई रहेंगे या बाहर नहीं निकलना है या अंदर बहुत नेगेटिव फीलिंग्स है, बहुत ही डर लग रहा है, हमेशा मन में बहुत ही डर लगते रहता है, नया कुछ भी चीज़ नहीं करना है या मेरे से ये नहीं होता है, मैं नहीं कर पा रहा हूँ, मेरे ज़िंदगी में मैं कुछ अचीव ही नहीं कर पा रहा हूँ, ऐसा कुछ हमेशा मन में चिंता आते ही रहता है, हमेशा नेगेटिव थॉट्स आते हैं या सुसाइडल थिंकिंग होता है, उन लोग भी ये मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी देखिए न्यूरोलॉजिकल एंड साइकोलॉजिकल दोनों प्रॉब्लम्स के लिए भी ये बहुत ही अच्छा है। अभी डिमेंशिया है, अदरवाइज आपको पार्किंसोनिज्म है या अल्शीमर्स का कुछ तकलीफ है, ये टीनिटस, टीनिटस मतलब देखिए हमें कानों में हमेशा कुछ आवाज़ आते ही रहता है, हमेशा कुछ बेल रिंगिंग का आवाज़ होगा या यू करके ऐसे ही आवाज़ आते रहते हैं, ऐसा कुछ हमेशा रहता है, वो एक बीमारी के लिए भी ये यूज़ कर सकते हैं। बाकी देखिए रजोदोष एंड शुक्र धातु का दोष, रजोदोष मतलब ये होता है कि आपका यूट्रस संबंधी कुछ भी तकलीफ है या पुरुषों में देखिए शुक्र धातु रिलेटेड कुछ भी तकलीफ है, बच्चा नहीं हुआ होगा, शादियों के बहुत साल हो गई या वंध्यता का कुछ इश्यूज रहेगा, उसके लिए भी काफ़ी अच्छा मेडिसिन है। ऐसे ही आपको हेडेक, हमेशा हेडेक है, कुछ भी रीज़न नहीं है, पूरा टेस्ट वगैरह सब किए हैं, आपको कुछ भी रीज़न फाइंड आउट करने के लिए नहीं हो रहा है, उसके लिए भी ये मेडिसिन आप ले सकते हैं। बाकी हमारा मेंटली हम स्ट्रांग रहना है, हमेशा डर या नेगेटिव थॉट्स वैसा नहीं चाहिए, हमेशा मेंटली हम बहुत ही स्ट्रांग रहना है। ऐसा कमज़ोर ही आपको फील कर रहे हैं, आप ये मेडिसिन ज़रूर यूज़ करना है। बाकी रात में आपको नींद नहीं आ रहा है या हमेशा टेंशन में आप रहते हो या स्किन का कुछ प्रॉब्लम है, नस रिलेटेड कुछ भी तकलीफ आपके बॉडी में हो रहा है, आप ये saraswatharishtam ले सकते हैं। हमेशा आपका बॉडी पूरा अच्छे से आपको रहना है, आपको हमेशा यूथ रह के रहना है, ऐसा है आपको, मतलब आप ये मेडिसिन हमेशा यूज़ कर सकते हैं। बाकी देखिए कुछ कुछ बच्चों के लिए ऐसा आ, कुछ कुछ लेटर्स होगा या कुछ शब्द रहेगा, वो प्रोनाउंसिएशन करने में बहुत ही दिक्कत होगा, ऐसा प्रॉब्लम्स है, वो बच्चे भी ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। बाकी सीसर का कुछ प्रॉब्लम है, एपिलेप्सी बोलते हैं, फिट्स बोलते हैं, सीसर सीसर आता है करके बताते हैं, वो प्रॉब्लम के लिए भी ये काफ़ी बढ़िया मेडिसिन है। सो, हमेशा एक नेगेटिविटी फीलिंग है या कुछ भी डर लगते हैं हमेशा आपके मन में, बिना कुछ भी रीज़न आपको डर लग रहा है, मतलब आप ये मेडिसिन प्लस अश्वगंधारिष्टम ज़रूर ले सकते हैं। So thank you.